Hello friends, welcome back to channel. मैं Sandeep Kumar Soni आपका इस इंटरेस्टिंग वीडियो में स्वागत करता हूं। आज का वीडियो बहुत ज्यादा पावरफुल होने वाला है। अगर आप एक Pharma startup कंपनी है तो मैं आपको इस वीडियो में बहुत ही ज्यादा इन डेप्थ डिटेल नॉलेज देने वाला हूं। एक Brand Planning कैसे की जाता है। हम अगर आप स्टार्टअप रन कर रहे होंगे तो आपके पास मल्टीपल ब्रांड होंगे, तो Brand Planning कैसे किया जाता है, उस प्रोडक्ट को ब्रांड में कन्वर्ट कैसे किया जाता है, मैक्सिमम सेल लेके कैसे आ जाता है, लॉन्ग टर्म में बड़ा ब्रांड कैसे बनाया जाता है, विजन कैसे रखा जाता है, इन सब चीजों के बारे में यहाँ पे इन डेप्थ मैं आपको नॉलेज देने वाला हूँ। आप इन सारे प्रोसेस को जो मैं बताने वाला हूँ step by step फॉलो करिए, अपनी कंपनी के अंदर Brand Strategy डिजाइन करिए। हंड्रेड परसेंट बता रहा हूँ आपको मार्केट के अंदर फ्रेंड, आपके ब्रांड के अंदर, आपके प्रोडक्ट के अंदर सफलता मिलेगी, एज वेल एज आपको वहां से प्रिस्क्रिप्शन जनरेट होगा, रेवेन्यू जनरेट होगा, राइट। चलो वन बाय वन स्टेप पे बात करते हैं। सबसे पहले अगर किसी भी कंपनी के में Brand Strategy डिजाइन करनी होती है या फिर ब्रांड को बड़ा करने की बात होती है तो सबसे इंपॉर्टेंट है ब्रांड को आइडेंटिफाई करना। हर एक ब्रांड में बोलूं बड़ा हो सकता है, नहीं बड़ा हो सकता। हमें ब्रांड के पोटेंशियल के अकॉर्डिंग जो है ब्रांड का सिलेक्शन करना होता है। अब यहाँ पे मैं ब्रांड को दो पार्ट में डिवाइड कर दूंगा। ब्रांड दो टाइप को हो सकता है, अगर आपका जो भी इंटायर पोर्टफोलियो होगा उसको दो पार्ट में आप डिवाइड कर सकते हैं। एक तो फोकस ब्रांड, एक non focus brand. Focus brand का मतलब होता है आप जो है जितने बड़ा भी आपका पोर्टफोलियो हो, दस ब्रांड का हो सकता है, पंद्रह का हो सकता है, बीस का हो सकता है, पचास ब्रांड का हो सकता है, सौ ब्रांड का हो सकता है, राइट। जो भी आपका ब्रांड है इसमें से आपको सेलेक्ट करने होंगे पांच ब्रांड या फिर सात ब्रांड, ठीक है। पांच ब्रांड या सात ब्रांड्स, इससे अधिक नहीं, मैक्सिमम सात लेके जाना चाहिए, इससे ऊपर नहीं, क्योंकि इससे ऊपर ज्यादा आप फोकस नहीं कर पाएंगे एज ए कंपनी, राइट। तो आपको सेलेक्ट करना है पांच या सात ब्रांड। अगर आपके पोर्टफोलियो में पंद्रह बीस ब्रांड है तो पांच ब्रांड को सिलेक्ट करिए, आपके पास पचास बीस से अधिक ब्रांड है तो आप सात ब्रांड को फोकस करिए, ठीक है। अब ये आपको पूरे ब्रांड को दो पार्ट में डिवाइड कर लेना है, एक फोकस ब्रांड एंड दूसरा non focus brand. Friend video magazine में बात करूंगा इंडिया के best job hiring platform Relevel के बारे में। फ्रेंड, क्या आपको भी चौवालीस लाख का पैकेज चाहिए या आपकी एग्जिस्टिंग जो जॉब है वहां पे आप साढ़े तीन सौ परसेंट का सैलरी हाइक चाहते हैं, जॉब स्विच करना चाहते हैं, ऐसा मुमकिन है Relevel के प्लेटफॉर्म पे बस एक फ्री का टेस्ट देके। जी हाँ फ्रेंड, Relevel ने अभी तक पंद्रह सौ से ज्यादा जॉब ऑफर लेटर रिलीज करवाए हैं, नब्बे करोड़ वर्थ के वैल्यू के जॉब टोटल दिए हुए हैं। और Relevel के प्लेटफॉर्म पे फ्रेंड Paytm, जूम कार जैसी मोर देन आठ सौ कंपनीज प्रेजेंट है, जहां पे अपनी ड्रीम जॉब आप पा सकते हैं एक फ्री का टेस्ट देके। अगर आप टेस्ट देने में आपका सिलेक्शन नहीं होता, कोई प्रॉब्लम है, आपको समझ में नहीं आ रहा है कैसे क्या करना चाहिए, Relevel के प्लेटफॉर्म पे ही कोर्सेज अवेलेबल है फ्रेंड, उन कोर्सेज को आप ले सकते हैं, वहां पे स्टडी कर सकते हैं। मैक्सिमम से मैक्सिमम लाइव क्लासेस अटेंड करिए, जैसा बताया जा रहा है उसे पढ़ाई करिए, उसके बाद फिर टेस्ट दीजिए और अपनी ड्रीम जॉब पा लीजिए। जब आप कोर्स कंप्लीट कर लेते हैं उसके नब्बे दिन के अंदर ना Relevel आपको प्लेस करा देगा। अगर प्लेसमेंट नहीं होता है उस केस के अंदर आपका जो प्लेसमेंट फी है वो वापस हो जाएगा और प्लेसमेंट फी जो कोर्स फी है उसका फिफ्टी परसेंट होता है। एक प्रकार से आपको प्लेसमेंट गारंटी तक Relevel दे रहा है।
तो फ्रेंड अगर आप भी अपना करियर बनाना चाहते हैं सेल्स में, एचआर में, वेब डेवलपमेंट में, डिजिटल मार्केटिंग में, एनालिटिक्स में या इसके जैसे और किसी प्रोफाइल के अंदर जाके Relevel का कोर्स दिया हुआ चेकआउट कर सकते हैं। जाइए Relevel के प्लेटफॉर्म के ऊपर, फ्री का टेस्ट दीजिए और यस अपना ड्रीम जॉब पा लीजिए। Non Focus Brand का मतलब ये नहीं हम उसको सेल नहीं करेंगे, नहीं, उसको हम सेल करेंगे बट उसके ऊपर हम कैंपेन्स नहीं रन करेंगे, ठीक है। मार्केट से हमें सेल जनरेट करने के लिए फ्रेंड हमें मार्केटिंग कैंपेन्स रन करने पड़ते हैं, जो कि हमारे Marketing Strategy का पार्ट होता है। लेकिन कैंपेन रन करने से पहले, ये ब्रांड डिसाइड करने के पहले आपको जब हम ब्रांड मैन्युफैक्चर करने के लिए जाते हैं या जिन ब्रांड को डिसाइड कर रहे हो कि इसको हम कोर में रखेंगे और इसको प्रमोट करेंगे, उसके अंदर कुछ खास चीजें आपके ब्रांड के अंदर होनी चाहिए। है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है फ्रेंड तो जब नेक्स्ट बैच आप मैन्युफैक्चरिंग करेंगे ये सारी चीजें ऐड कर लीजिए। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है आपका ब्रांड यूनिक कैसे होने वाला है, आपके ब्रांड के अंदर क्या आप खास बात डालने वाले हैं जो और से आपका ब्रांड डिफर करता है। अब ये खास बातें कौन सी हो सकती हैं? वो टैबलेट का शेप हो सकता है, टैबलेट का टेस्ट हो सकता है, टैबलेट का कलर हो सकता है, टैबलेट की पैकेजिंग हो सकती है, टैबलेट का डिजोल्यूशन रेट हो सकता है, टैबलेट का डिसइंटीग्रेशन रेट हो सकता है, टैबलेट की हार्डनेस हो सकती है और इसके जैसे और भी बहुत सारे फीचर्स। ये मैंने मोटा मोटा कुछ चीजें बताया जो आपको टैबलेट एंड कैप्सूल के अंदर ध्यान, ध्यान देना है। हार्डनेस वाला सिस्टम जो है कैप्सूल के अंदर काम नहीं करेगा, बट ऑलमोस्ट चीजें आ, काम करेगी। जब कैप्सूल की हम बात करें तो फिर वो टेस्ट वाला भी मैटर हट जाता है, क्योंकि कैप्सूल यूज ही इसीलिए किया जाता है टेस्ट को अवॉइड करने के लिए, ताकि उसको एक कवर के अंदर डाल दिया जाता है जो पैलेट्स होते हैं, जो ग्रेन्यूल्स होते हैं, राइट, ताकि हम टेस्ट को अवॉइड कर सके। तो बेसिकली मोटा मोटा आपको इन चीजों का ध्यान रखना है। इसके बाद आता है कि ऊपर की पैकेजिंग कैसे है, डब्बा का पैकेजिंग कैसा है। कई बार क्या होता है कि जो पेशेंट होता है ना, जो एंड यूजर है, वो डब्बा देख के अट्रैक्ट होता है। कभी बूढ़े पेशेंट है, कभी छोटा बच्चा है, अगर छोटे बच्चों को मेडिसिन आप बना रहे हैं तो वो कभी डब्बा देख के अट्रैक्ट होता है। तो आपकी पैकेजिंग कैसे है बहुत मैटर करती है। पैकेजिंग में एक लोग मिस्टेक करते हैं, एक लोग नहीं, मतलब कई लोग मिस्टेक करते हैं जब भी Pharma startup करते हैं। तो मैंने देखा है पैकेजिंग के ऊपर क्या होता है कि जैसे मैं एक ब्रांड ले लेता हूं, यहाँ पे आपको दिखा देता हूं। मेरे पास ये एक कंपनी का ब्रांड है, इसकी पैकेजिंग देखिए बहुत अच्छी कंपनी है, इंपोरियम पैकेजिंग की गई है। तो इसके ऊपर आपको जो ब्रांड नेम दिख रहा है फ्रेंड, ये ब्रांड नेम ये देखिए बहुत ही क्लियर दिख रहा है आपको ब्रांड नेम, राइट, बहुत अच्छे से ब्रांड नेम लिखा दिया, बहुत अच्छी पैकेजिंग के साथ ये आता है। ओवरऑल कार्टन हर एक चीज बहुत अच्छा है। कई लोग क्या करते हैं, यहाँ पे कलर यूज करते हैं, ठीक है, डिजाइनिंग किसी भी टाइप का होता है, कलर यूज करने में कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट क्या होता है कि यहाँ पे कलर यूज करने के बाद जो, जो ब्रांड नेम रेड कलर से आपको लिखा हुआ दिख रहा है, इसको कई बार येलो कलर से, कई बार ग्रीन कलर से या किसी और डिफरेंट कलर से लिख देते हैं, राइट। मतलब ऐसा कलर यूज करते हैं जो पीछे बैकग्राउंड में कलर दे रहे हैं उस कलर के साथ वो मिक्स कलर हो जाता है। अब इसके साथ प्रॉब्लम क्या है, रुकिए इसको रख देता हूं तो बताता हूं। मैं एक दूसरा ब्रांड लेता हूं, ये भी बहुत बड़ी कंपनी का ब्रांड है। अब इसके साथ प्रॉब्लम क्या आता है, राइट, जब आप जैसे मान लीजिए आपको पहली बात तो ये ध्यान रखना है कि जब भी ब्रांड नेम प्रिंट करेंगे उसको कभी भी लाइट कलर से नहीं प्रिंट करेंगे। अपने कंपनी का जो लोगो वगैरह बनाना है कभी लाइट कलर से नहीं बनाएंगे। लाइट कलर का मतलब होता है येलो कलर या येलो कलर से मिलता जुलता है या लाइट ग्रीन कलर, ऐसा कलर जो प्रिंट होने पे अच्छा नहीं आएगा। अंडरस्टैंड। मैंने अभी रिसेंट में भी एक कंपनी को ऐसा एडवाइस किया था और मैंने कई कंपनीज के अंदर ये प्रॉब्लम देख चुका हूँ। एक कंपनी तो पूरा लोगो ही ऐसा डिजाइन किया गया, वो प्रिंट पे आता ही नहीं है, वो उसी कलर से डब्बे के ऊपर नाम लिखा गया है, वो आ ही नहीं रहा है। हमेशा आपको कलर कॉम्बिनेशन के ध्यान रखना। अगर बैकग्राउंड में डार्क कलर है तो उसके ऊपर लाइट कलर का आपको ब्रांड नेम लिखना है ताकि वो बहुत अच्छे से उसकी विजिबिलिटी हो सके और केमिस्ट सेल्फ के अंदर जहां भी रखा जाए वहां पे उसका ब्रांड नेम दिखे। या फिर आप डार्क कलर का बैकग्राउंड ले रहे हैं तो इस तरह से कुछ दिमाग लगाया जा सकता है। अगर आप इस ब्रांड को देखेंगे तो कंपनी ने कुछ ग्रीनिश ग्रीन जैसा यहाँ पे ले रखा है, ठीक है, लेकिन इसके ऊपर जो ब्रांड नेम लिखा हुआ अच्छू, ये देखिए कितने अच्छे तरीके से इतना व्हाइट स्पेस दिया हुआ है कंपनी ने। अब ये पूरा जब ऐसा इसको पूरा भी कंटिन्यू इसी सेम कलर में कंपनी चाहे तो कर सकती थी, लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आती कि ये जो ब्रांड नेम है ना ये बाहर उभर के नहीं आ पाता। तो ये छोटी सी, बहुत ही छोटी सी चीज है, लेकिन लोग इसको अवॉइड कर जाते हैं। ऐसी चीजें मैं अपना जब विजुअल डिजाइन कर रहा होता हूं, मतलब मेरी कंपनी जो विजुअल डिजाइन करती है फार्मा कंपनीज के लिए, हम ऐसे ही बहुत ही छोटी छोटी चीजों का ध्यान रखते हैं ताकि विजुअलेट के अंदर वो अपीयरेंस, वो ब्रांड नेम निकल के आए, ठीक है, जो कि शायद इतनी बारीकी से कोई ध्यान देता होगा। तो अगर आप अपनी कंपनी के लिए विजुअलेट बनाना चाहते हैं तो मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पर मैं नंबर दे दे रहा हूँ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये छोटी छोटी जो बारीकी होती है जब आपको पैकेजिंग मटेरियल डिजाइन करना है फ्रेंड, ये ध्यान रखिए कि प्रिंट होने पर कैसा आपका पैकेजिंग मटेरियल दिखेगा और केमिस्ट सेल्फ के अंदर क्या वो विजिबिलिटी इंश्योर कर पाएगा या नहीं। कई बार ब्रांड रखा होता, केमिस्ट ढूंढ रहा होता, नहीं मिलता, आपकी जगह दूसरा ब्रांड दे देता है। तो ये ये बात हो गई आपके पैकेजिंग की। तीसरे नंबर की बात है प्राइसिंग की। प्राइस कितना रखें हम अपने ब्रांड का। प्राइस हमेशा ही जो है अट्रैक्टिव प्राइस रखना चाहिए। अट्रैक्टिव प्राइस क्या होता है? अट्रैक्टिव प्राइस का मतलब होता है ना ही आपका ज्यादा प्राइस होना चाहिए, ना ही आपका कम प्राइस होना चाहिए। अगर आपके ब्रांड में बहुत ही ज्यादा Competitive advantage आप डालने में सफल हो गए हैं तो आपका प्राइस टॉप ब्रांड के इक्वल होना चाहिए। अगर आप इस टाइप की USP ऐड करने में ब्रांड में कामयाब हो गए हैं, ऐसा यूनिकनेस ऐड करने में आप कामयाब हो गए हैं, तो आपको टॉप कंपनी के ब्रांड के बराबर आपको एमआरपी रखना चाहिए। अगर आप उतनी USP नहीं ऐड कर पाए हैं तो आपको दो चार पांच रुपए कम एमआरपी रखना चाहिए। ये अलग बात है, आपको सिर्फ सेटिंग वाली जगह बेचना है तो आप बड़ी बड़ी एमआरपी रखिए तो वो सिर्फ सेटिंग वाला जगह बिक पाएगा, लेकिन उसको ब्रांड में कन्वर्ट करना है, वॉल्यूम में कन्वर्ट करना है तो एक अफोर्डेबल प्राइस होना, कॉम्पिटिटिव प्राइस होना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पॉइंट है ब्रांड की USP.
ब्रांड की USP आपकी बहुत ही क्लियर कट होनी चाहिए और Competitive advantage आपके ब्रांड के अंदर होना चाहिए। Competitive advantage अगर ब्रांड के अंदर नहीं रहेगा तो आप डॉक्टर चैम्बर के अंदर उसको प्रेजेंट नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे एक चीज बहुत सारे लोगों के मन में डाउट हो रहा है कि सर आज के टाइम पे ना बिजनेस जनरेट करने के लिए क्या है कि मनी की जरूरत होती है, बिना मनी बिना इन्वेस्टमेंट के हम बिजनेस जनरेट नहीं कर सकते। यस it is true, ये रियलिटी है। लेकिन वो इन्वेस्टमेंट वाला जो प्रोसेस आपके पास जो पैसे वाला प्लान सोच रहे हो, आप ये सोचो कि बाकी लोग भी तो वही सोच रहे हैं। अगर आपके अंदर पैसा दे के बिजनेस निकालने की कैपेबिलिटी है तो दूसरे के अंदर भी है। तो पैसे के ऊपर आप बहुत सारे लोगों में कोई पहला ख्याल यही आता है सब कुछ बकवास है, पैसा दिएंगे तो लिखेगा। तो ऐसा आप मत सोचिए, ऐसा सोचने से बिजनेस नहीं आएगा, क्योंकि पैसे देने वालों को कमी की नहीं है। पैसा देने वाले दस लोग खड़े हैं तो उसमें से भी एक ही बंदे का ब्रांड चूज किया जाएगा जो लिखा जाएगा, और वो ब्रांड तभी चूज किया जाएगा जो मैं आपको स्टेप सारे बता रहा हूं। अगर आपने इन चीजों के ऊपर मेहनत किया है तो पैसा देना वो Marketing Strategy का पार्ट है, उसमें हम बात करेंगे अभी नेक्स्ट पॉइंट में, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है Marketing Strategy. अभी मैं ब्रांड के ऊपर बात कर रहा था, ब्रांड मैन्युफैक्चर कैसे करके आएंगे। प्रोडक्ट में दम है ना, प्रोडक्ट के अंदर क्वालिटी है, तो मार्केटिंग जो स्ट्रेटजी होगी वो सिनर्जेटिकली काम करती है, ठीक है, पैरेलल काम करेगी उसको बड़ा करने में। बट प्रोडक्ट के अंदर दम नहीं है ना, क्वालिटी नहीं है ना, क्वालिटी इन द सेंस सब चीज डिफाइन जो मैंने आपको बताया होनी चाहिए, ठीक है, वो चीज नहीं है तो Marketing Strategy से आप कुछ बूस्ट तो सब कर सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म में ब्रांड को लेके नहीं जा पाएंगे, पैसिव सेल जनरेट नहीं कर पाएंगे। तो अब किसी ब्रांड को हिट करने के लिए, अब मैंने आपको पांच ब्रांड बताए थे, आप पांच ब्रांड ले लीजिए। अब इसमें जो मैं आपको चीजें बता रहा हूं ये वन बाय वन ब्रांड के लिए, अभी तक जो चीजें मैंने बताई वो सारे ब्रांड में ऐसे फॉलो करना है। अब मैं जो आपको बता रहा हूं ये वन बाय वन रहेगा, मतलब मैं एक ब्रांड का आपको बता रहा हूं, ऐसे ही अलग-अलग theme based, product based marketing strategy आप डिजाइन करेंगे। Marketing Strategy क्या होती है फ्रेंड? Marketing Strategy वो होती है जो हम अपने टीम को बताते हैं, जो फील्ड में काम कर रहा होता है, एमआर, एरिया मैनेजर, आरएसएम, उनको हम ये बताते हैं कि आपको जाके मार्केट में ऐसा ऐसा कुछ करना है जिसकी वजह से सेल आएगी, अंडरस्टैंड। या फिर सेल जनरेशन स्टेप्स आप बोल सकते हो, सेल्स जनरेशन स्टोरी आप बोल सकते हो, सेल्स जनरेशन के फंडे बोल सकते हो। ऐसा क्या काम हम करेंगे जिससे कस्टमर का अटेंशन ग्रैब कर पाएंगे और जिसके थ्रू हम सेल जनरेट कर पाएंगे। ऐसी कौन सी चीजें हम मार्केट के अंदर करेंगे जिससे हमारा कस्टमर के साथ जो इंटरेक्शन टाइम है वो इंक्रीज हो जाएगा, राइट। तो इसको ध्यान में रखते हुए company different different marketing strategy use करती हैं। अब इसमें से एक बहुत ही पॉपुलर Marketing Strategy की मैं बात करूंगा, जो पहला नंबर पे है वो है CAMP, ठीक है। अब CAMP दो टाइप का होता है, मैं यहां पे बात कर रहा हूं पहले नंबर पे ओपीडी CAMP की। ओपीडी CAMP क्या होता है? ओपीडी CAMP होता है हम डॉक्टर से बातचीत कर लेते हैं और मंथ के अंदर एक डॉक्टर के साथ एक बार करते हैं। हाँ, वीकली भी कर सकते हैं, बट कई बार डॉक्टर इसको अलाउ नहीं करते, राइट। बट, बट मंथ के अंदर एक बार डॉक्टर जनरली अलाउ कर देते हैं। तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं, ओपीडी CAMP करने का परमिशन लेते हैं और उस ओपीडी CAMP के अंदर हम उनके पेशेंट के बेनिफिट लिए बेनिफिट के लिए कुछ चीजें डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। जैसे क्या हो सकता है, आप फ्री सैंपल डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, किसी को प्लांट डे पे प्लांट दे सकते हैं, आपका गायनिक प्रोडक्ट है सैनिटरी पैड डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं आप, आ, कुछ इसी चीज़ पेशेंट के लाइफ में हैप्पीनेस लाता हो, बच्चों का कोई प्रोडक्ट है टॉयज डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, जितने लोगों को आपका ब्रांड लिखा जाएगा सबको टॉयज मिलेगा, राइट। मतलब कुछ भी ऐसा एक्टिविटी जो पेशेंट के लाइफ में हैप्पीनेस लाता हो या पेशेंट के लाइफ में वैल्यू ऐड करता हो, जिसके लिए डॉक्टर कन्विंस हो जाए कि हाँ भाई ऐसा दोगे मेरे पेशेंट को बेनिफिट होगा और पेशेंट की डॉक्टर की ओपीडी बढ़ जाएगी, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं ओपीडी CAMP. ये बहुत ही अट्रैक्टिव वे है बिजनेस जनरेट करने का। अब ये ओपीडी CAMP कौन से डॉक्टर के साथ करना चाहिए और कैसे यूज किया जाता है? देखिए ओपीडी CAMP जनरली उन डॉक्टर के साथ हमें करना होता है जो डॉक्टर्स बार बार आपसे ये कंप्लेन करते हैं, यार आपका ना ब्रांड मुझे याद नहीं होता, आप रिमाइंड कराते रहना, ठीक है, बार बार मुझे याद दिलाते रहना, मुझे व्हाट्सएप भेज देना। इसका मतलब ये है कि डॉक्टर लिखने में इंटरेस्टेड है, आपका ब्रांड से वो सहमत हो गया है, बट क्या है उसको ब्रांड याद नहीं आ रहा है। तो जिस दिन आप ओपीडी CAMP करेंगे उस दिन, क्योंकि आप ओपीडी CAMP बेसिकली कैसे किया जाता है, डॉक्टर चैम्बर में जाते हैं, कुछ खाने पीने के लिए चीज उसको दे देते हैं, एक पेन दे देते हैं, अपने ब्रांड का Reminder कार्ड देते हैं या कुछ टेबल टॉप स्टैंडी वगैरह रख देते हैं। अब वहीं पे देखता है उस दिन ब्रांड लिखता है तो जो ब्रांड होता है वो डॉक्टर के पेन पे आ जाता है, राइट। मल्टीपल टाइम ब्रांड लिखने की वजह से डॉक्टर के पेन पे आ जाता है, जिसके रेगुलर लिखे जाने के चांसेस बहुत होते हैं। बहुत सारे हमारे इस चीज को नहीं मानते, लेकिन रियलिटी यही है कि यहाँ से बेनिफिट बहुत मिलता है अगर आप इसको सीरियस होकर करते हैं। ठीक, बहुत सारी मानने ना मानने के ऊपर भी और डिपेंड करता है। मेरा दिमाग ही नहीं मानना कि ये एक्टिविटी काम करेगी तो हंड्रेड परसेंट है वो नहीं काम करेगी। अगर मेरा माइंड मान लेता है कि ये एक्टिविटी हंड्रेड परसेंट काम करेगी, मैं एक पे करूंगा, दो पे करूंगा, तीन पे करूंगा, चार पे करूंगा, दस पे करूंगा, दस में से एक पे तो काम करेगा। अब एक भी अगर कन्वर्ट हो जाता है एक महीने के अंदर ना, तो मेरा बहुत बड़ा बेनिफिट है, राइट। तो पहला है CAMP. CAMP मैंने बताया ओपीडी CAMP. दूसरा CAMP होता है फ्री CAMP. ये बेसिकली क्या होता है, ब्रांडिंग डेवलप करने के लिए यूज किया जाता है। इससे CAMP से कोई कंपनी को बेनिफिट खास नहीं होता, रेयरली बेनिफिट होता। यहाँ पे डॉक्टर क्या करता है, भीड़ इकट्ठा करता है। वो भीड़ क्यों इकट्ठा कर रहा है, वो भी अपनी ब्रांडिंग कर रहा है। पेशेंट ओपीडी ना ही वो फीस लेता है ना, और ना ही फीस लेता है, फ्री में ट्रीटमेंट देता है, कोई कुछ भी कॉस्ट नहीं लेता। ये किसी सोसाइटी के अंदर किया जाता है, किसी कंपनी के अंदर किया जाता है, किसी डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे अपने अपने जो क्लिनिक है वहां पे जनरली ये कम ही करता है। किसी ऐसी जगह पे जाके करता है जहां पे वो पब्लिक आ सके उसके पास में जो उसके तक रीच नहीं कर पा रही है, अपनी ब्रांडिंग के लिए, अपनी पॉपुलैरिटी के लिए, ठीक है। तो इसलिए वो फ्री CAMP करता है। फ्री CAMP के अंदर फ्री मेडिसिन डिस्ट्रीब्यूट, सब कुछ फ्री रहता है। तो वहां अगर आप जाके फ्री मेडिसिन डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो उस केस के अंदर आपको कुछ खास एडवांटेज नहीं मिलने वाला है सिवाय उस डॉक्टर के अटेंशन का। यस, यहाँ पे फ्री मेडिसिन डिस्ट्रीब्यूट करने में आपको अगर बेनिफिट मिल सकता है तो आपको कोई मलहम टाइप की कोई चीज लगाने वाला है, पेशेंट लेके गया, फ्री में लगाया और मतलब फ्री में लग गया, लगाया, उसको बहुत अच्छा बेनिफिट मिला, आप दोबारा जाके परचेज करेगा। टॉपिकल प्रिपरेशन, टैबलेट कैप्सूल में खास फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि टैबलेट कैप्सूल का जो ब्रांड होता है ना वो डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के ऊपर बहुत ज्यादा डिपेंड है। लेकिन कुछ ऐसे ब्रांड जो डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। जैसे कि मैंने बताया एंटी फंगल क्रीम है, लगाया बहुत आराम मिला, दोबारा लेगा। कोई मूव जैसा, ठीक है, एंटी मतलब एनाल्जेसिक कोई आपके पास टॉपिकल प्रिपरेशन है, ठीक है, तो वो डिक्लोफेनाक जेल जैसे आपके पास है, न्यूमोसलाइड जेल है, तो इस टाइप की चीज वो लेके गया, उसको रिलीफ मिला, दोबारा जाके लेगा। तो आपके इस टाइप के प्रिपरेशन है तो वो हेल्प करेगा। बट टैबलेट कैप्सूल क्या डॉक्टर के पेन के ऊपर डिपेंड करता है, तो उसको जाके रिलीफ मिला तो वो क्या करेगा, आपके ब्रांड के दोबारा आने के चांसेस कम है। वो क्या होगा, ठीक मिलेगा, ठीक हो जाएगा, तो आपके ब्रांड के ऊपर नहीं बोलेगा कि ये ब्रांड बहुत अच्छा था या मेडिसिन बहुत अच्छी थी इसलिए मैं ठीक हो गया। वो क्या बोलेगा, डॉक्टर बहुत अच्छा था इसलिए मैं ठीक हो गया, राइट। लेकिन सेम मेडिसिन वही अगर टॉपिकल प्रिपरेशन में रहती है और पेशेंट ठीक हो जाता है तो वो क्या करता है, अपने साथ साथ बाजू वालों को भी रिकमेंड कर देता है, ये वाला लगा लो, इससे बहुत ज्यादा ये चोट लगी थी, लगाया मैंने, ठीक हो गया, राइट। तो ये this is the difference between topical preparation and जो अ, मतलब इंटेक करने वाले होते हैं, ओरल डोजेज फॉर्म में जो होते हैं, तो ये बेसिकली उसमें डिफरेंस होता है। टॉपिकल प्रिपरेशन अगर आपके पास में है तो यहाँ पे आप विन कर पाएंगे। तो पहला तरीका यह है कैप। दूसरा तरीका है जो आपकी मैं बात कर रहा था इन्वेस्टमेंट एक्टिविटीज का। अगर देखो बिजनेस जनरेट करने के लिए रिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, रिलेशन नहीं बनेगा तो बिजनेस नहीं आएगा, और रिलेशन बनाने के लिए हमें चाहिए होता है रेगुलर कॉल कंसिस्टेंसी, ये तो चाहिए ही चाहिए बिजनेस लेने के लिए, लेकिन यहाँ पे चाहिए होता है एक्टिविटी का सपोर्ट। आप दूसरे फॉर्म में इसको इन्वेस्टमेंट भी बोल सकते हैं, बट इसको मैं बोलूंगा एक्टिविटी, क्योंकि इन्वेस्टमेंट एक पैसे की देने की बात होती है, लेकिन एक्टिविटी में बहुत सारी चीजें होती है। एक्टिविटी एक ऐसा वर्ड है वो डिफरेंट डिफरेंट टर्म में यूज किया जाता है, गिफ्टिंग में भी यूज किया जाएगा, पैसे देने में भी यूज किया जाता है, एंड सर्विसेज में बोलूंगा ओवरऑल सर्विसेज। तो एक्टिविटी का जो पार्ट होता है आपके रिलेशन को ना एक स्ट्रेंथ देने का काम करता है, एक सीमेंटिंग करने का काम करता है, एक बॉन्डिंग बनाने का काम करता है। तो अगर आप रिलेशन तो बना ले जाएंगे, ऐसा नहीं है कि बिना इन्वेस्टमेंट के रिलेशन नहीं बनता, बनता है, बट उसकी बॉन्डिंग जो होती है ना वो स्ट्रांग नहीं होती। तो अगर उसके ऊपर इन्वेस्टमेंट या एक्टिविटी का पावर लग जाता है तो वो वो जो है एक्टिविटी जो क्या बोलते हैं रिलेशनशिप होता है काफी ज्यादा स्ट्रांग हो जाती है, और यस आप वहां से कस्टमर से अपने एक्सक्लूसिव बिजनेस ले सकते हैं, राइट। तो कस्टमर के ऊपर एक्टिविटीज करना, ये आपको अब कौन सी एक्टिविटीज करेंगे, उससे ROI कैसी इंश्योर होगी, ये भी आपका आपको कंफर्म पता होना चाहिए, कंफर्म डिफाइन होना चाहिए, राइट। और इसके लिए बात कैसे किया जाएगा, बहुत सारे लोग का क्वेश्चन आता है सर हम डॉक्टर चैम्बर में जाके इस टाइप की एक्टिविटीज के लिए बात कैसे करेंगे। तो बात करने का सिंपल भैया देखो तरीका यही है कि आपको पहले तो आइडेंटिफाई करना है कि वो कस्टमर कैसा है, किस नेचर का है, किस टाइप की एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो सकता है, उसके अकॉर्डिंग चीजों को हम डिजाइन करते हैं। उसके बाद हम प्रपोज करते हैं। प्रपोज कई बार हम खुद करते हैं और कई बार सामने से प्रपोजल आता है, कोई केमिस्ट वाला बोलता है भाई ऐसा ऐसा करोगे तो हम ऐसा करेंगे, राइट। तो इस टाइप कई बार कस्टमर के सामने से भी प्रपोजल होता है, कई बार हम प्रपोजल खुद रखते हैं। तो प्रपोजल जब भी आप रखें तो आप बोलिए, सीधे आप बोलिए कि सर हम एक एक्टिविटी करना चाहते हैं और कंपनी के कुछ ऐसे ऐसे प्लान है, ये बेनिफिट आपको मिलेगा, हमको ये बेनिफिट चाहिए, ठीक है। इस तरीके से हम बहुत ही सिंपल वे में अपने पूरे एक्टिविटी को एक्सप्लेन करते हैं कस्टमर के पास में, चाहे वो केमिस्ट हो चाहे वो डॉक्टर है। अगर उसको एक्सेप्ट होता है तो ठीक है, नहीं एक्सेप्ट होता तो कोई बात नहीं। अभी हमें एक्सेप्ट कराना ही है तो एक्सेप्ट तभी होगा फ्रेंड जितना ज्यादा बैकग्राउंड में आपने स्टडी किया होगा कि उसको क्या पसंद है, किस टाइप की एक्टिविटी में वो इन्वॉल्व होता है, किस टाइप की नहीं होता। जिस टाइप की एक्टिविटी में वो इन्वॉल्व नहीं होता उसी टाइप का प्रपोज कर रहे हैं, नहीं बॉन्डिंग बनेगी, राइट। तो आपका स्टडी होना चाहिए। अब आपने कैंपेन कर लिया, ओपीडी CAMP भी कर लिया, एक्टिविटी भी कर लिया। एक्टिविटी करने के बाद भी बिजनेस नहीं आता है। एक्टिविटी करने के बाद जो थर्ड चीज रिक्वायरमेंट है जो बहुत एग्रेसिव करना चाहिए और आज के टाइम पे मेडिकल रैप जिसको मिस कर देते हैं वो है Reminder कार्ड। सबसे ज्यादा पावरफुल टूल, सबसे ज्यादा वैल्यूएबल टूल, जिसके दम पे सबसे ज्यादा बिजनेस निकाला जा सकता है, रिमाइंडर। अगर आपको किसी भी बिग कस्टमर को कन्वर्ट करना है, रिमाइंडर बहुत इंपॉर्टेंट है। रिमाइंडर दो टाइप का हो सकता है, एक व्हाट्सएप वाला रिमाइंडर हो सकता है और फिजिकल वाला। मैं यहां बात कर रहा हूं फिजिकल Reminder कार्ड का। जब डेली रूटीन अपनी वर्किंग स्टार्ट करने के टाइम पे, स्टार्ट करने से पहले आप रिमाइंडर प्लेस करते हैं। जनरली जो कि आपने देखा होगा सीनियर मेडिकल रैप्स होते हैं, जो अच्छे मेडिकल रैप होते हैं, जैसे अपना डे का शुरुआत करते हैं उनके पास एक फोकस डॉक्टर की लिस्ट होती है। वो पांच हो सकता है, सात हो सकता है, दस हो सकता है। शुरू के एक घंटे से डेढ़ घंटे के बीच में, एक से डेढ़ घंटे के बीच में सभी को रिमाइंडर प्लेस करते हैं। रिमाइंडर कार्ड क्या होता है? बेसिकली एक पेपर का टुकड़ा होता है जिसके ऊपर टू डे रिक्वेस्ट फॉर लिखा होता है, गुड मॉर्निंग डॉक्टर लिखा होता है, आप जो ब्रांड लिखवाना चाहते हैं उस ब्रांड का नाम लिखा होता है। ये केमिस्ट के पास भी हो सकता है और ये डॉक्टर के पास भी होता है। तो जितने भी अच्छे बड़े डॉक्टर्स होते हैं उसके पास हम प्लेस करते हैं ताकि हमारा ब्रांड नेम उनको याद हो सके। सिर्फ एक ही पर्पज नहीं है कि ब्रांड नेम याद हो सके, दूसरी चीज पर्पज यहाँ पे सॉल्व होती है कि आप रेगुलर है, क्योंकि बिजनेस तभी जनरेट होगा जब आप रेगुलर रहेंगे, कंसिस्टेंट रहेंगे, आपका फेस दिखता रहेगा, आपका रिमाइंडर दिखता रहेगा, राइट। इसका मतलब आप लगे हुए हैं, आप मेहनत कर रहे हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो Reminder कार्ड। इसके बाद अगर आपके ब्रांड के अंदर कुछ ऐसी USP है, कुछ यूनिक चीजें आपके ब्रांड के अंदर जिसे मासेस में डिटेल में बताना जरूरी है, वो बिना डिटेल किए डॉक्टर नहीं समझ सकता। देखो कई लोगों को बहुत सारा कंप्लेन रहेगा कि वो तो सर मेरी डिटेलिंग ही नहीं सुनता, ब्रांड तो मेरा बहुत अच्छा है, उसके अंदर बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन डॉक्टर मेरी डिटेलिंग सुनता ही नहीं, टाइम ही नहीं देता मुझे, मुझे केमिस्ट वाला टाइम नहीं देता। देन उस केस के अंदर मैं अपने ब्रांड को कैसे बेचूंगा? मेरा कॉन्सेप्ट सेलिंग ब्रांड है, नया कॉन्सेप्ट लेके आया हूं, नया रिसर्च करके लेके आया हूं, बहुत अच्छी अच्छी चीजें रहा हूं। उस कंडीशन के अंदर फिर आपको हेल्प करता है CME, कंटिन्यूअस मेडिकल एजुकेशन, जिसको हम बोलते हैं CME या फिर कॉन्फ्रेंस। ये टूल बहुत ही पावरफुल टूल है, बट अगर आपके ब्रांड के अंदर कुछ USP है तभी ये टूल एक्ट करेगा, तभी इस टूल से आपको बेनिफिट मिलेगा। जनरल ब्रांड से आप अगर कॉन्फ्रेंस करेंगे तो उसमें कुछ खास बेनिफिट नहीं मिलेगा, एक थोड़ा सा रिलेशन बिल्डअप हो जाएगा, इसके अलावा कुछ नहीं। बट अगर आपके ब्रांड, अगर कॉन्सेप्ट सेलिंग ब्रांड है, जैसे कि मेल सेक्सुअल डिस्फंक्शन की बात करें, फीमेल सेक्सुअल डिस्फंक्शन की बात करें, फीमेल इनफर्टिलिटी की बात करें, मेल इनफर्टिलिटी की बात करें, या इसके जैसे गैस्ट्रो की बात करें या कार्डिया की बात, कुछ यूनिक चीजें आप लेके आ रहे हैं, कुछ अलग से आप देने जा रहे हैं, देन CME आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट दे सकता है। लेकिन ये खर्चे वाला, एक CME करने में कम से कम नहीं तो thirty to forty thousand rupees का बजट चला जाता है। तो thirty to forty thousand budget आप अगर कंपनी खर्च करने के लिए एग्री है, एग्री इन द सेंस मैं बोलूंगा आप स्टार्टअप हो तो एग्री हो जाएंगे, लेकिन तभी एग्री होइएगा जब आपके ब्रांड के अंदर ऐसा कुछ खास होगा। तो CME आपको बहुत बड़ा कन्वर्जन करके देगा वन शॉट के अंदर। बस CME करना है, उसके बाद फॉलो अप कर लेना। CME कैसे किया जाता है इसका पूरा इंटायर प्रोसेस मैं वीडियो के लिंक के में दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस लिंक पे जाके देख लीजिए CME कैसे किया जाता है, ठीक है। तो आप CME करिए, यहां से आपको बढ़िया बेनिफिट मिलेगा। इसके अलावा आपका ब्रांड अगर इस टाइप की कुछ है जिसका पीओबी किया जा सकता है, केमिस्ट के लेवल पर पुशिंग किया जा सकता है, जैसे मैं पीपीआई की बात करूं, जैसे मैं बात करूं आपको डिक्लोफेनेक जेल, पेन जेल की बात करें, ऑयल की बात करें, या फिर आपके रेबिप्राजोल पेंटाप्राजोल पीपीआई में जो आते हैं वो है, निमेसुलाइड है, डिक्लो, ऐसे ब्रांड्स जो केमिस्ट के थ्रू पुशअप किए जा सकते हैं, उन ब्रांड का पीओबी करके भी आप उसकी अवेलेबिलिटी सब जगह कर सकते हैं, अपने ब्रांड को पुशअप कर सकते हैं। तो नेक्स्ट Marketing Strategy रहेगा पीओबी। अब पीओबी के लिए हम डाल देते हैं कुछ न कुछ स्कीम। भाई आप ये 10 डब्बे खरीदोगे तो आपको इसके ऊपर आपको ये टिफिन का बॉक्स मिलेगा, ये ट्रॉली बैग मिलेगा, या फिर पूरे साल के अंदर ये आप 2 लाख रुपीस का बिजनेस दे देंगे तो आपको गोवा का ट्रिप फ्री, राइट। तो ये POB Campaign होता है, इस पे अट्रैक्टिव कैंपेन हमें डिजाइन करना होता है। अभी तक शुरू के मैंने 3-4 चीजें बताई, वो बेसिकली डॉक्टर के ऊपर फोकस था कि अगर आपका कोई ब्रांड है तो डॉक्टर से बिजनेस कैसे जनरेट करेंगे, राइट। अभी मैं जो ये चीज बता रहा हूँ ये है आपके केमिस्ट के लिए। पहला मैंने आपको बताया पीओबी, और उसके बाद दूसरी चीज मैं बता रहा हूँ स्पेशल रेट। आप रेट कितना दे सकते हैं। अगर आपका पीओबी वाला ब्रांड है, सिंपल सी बात है, कहीं ना कहीं केमिस्ट आपसे रेट का डिमांड करेगा, स्कीम का डिमांड करेगा। अब ये यहाँ पे बात आ जाए कि सर वो रेट बहुत ज्यादा मांगता है, वो जेनरिक के रेट मांग रहा है। वो जेनरिक के रेट इसलिए मांग रहा है क्योंकि मैंने स्टार्टिंग में जो चीजें बताई थी वो आपने डिफाइन नहीं की है। अगर वो आपके ब्रांड के अंदर है और उसको डेमो करके दिखा दिया, देन आप रेट देने के लिए बाउंड नहीं है, राइट। पहली चीज। दूसरी बात, आप वही ब्रांड बेचने जा रहे हैं जो जेनरिक में बहुत कॉमन है, वही बेच रहे हो, पीपीआई जैसे की बात करें, रेबिप्राजोल, पेंटाप्राजोल, न्यूमोसलाइड, डिक्लोफिनेक, तो सिंपल सी बात है वो रेट मांगेगा, ठीक है, क्योंकि जेनरिक में वो बेच देगा, आप नहीं दोगे तो, इतना कॉमन सा ब्रांड है। लेकिन आपका ब्रांड अगर कुछ यूनिक है, जैसे पीसीओडी है, न्यूट्रास्यूटिकल्स है, नहीं रेट मांगेगा, आप रेट नहीं दोगे तो भी लेगा, अंडरस्टैंड। तो आपके ऐसे ब्रांड्स या फिर एलोपैथ में भी बहुत सारे ब्रांड ऐसे आते हैं, जैसे कि अभी अभी डिजी राफ्ट एक एबट का था, उसका हमने लॉन्च किया हुआ था, तो डिजी राफ्ट का कॉम्बिनेशन लेके आप आते हैं, विटामिन डी थ्री स्ट्रिप्स लेके आते हैं, यहाँ पे रेट नहीं चलेगा, राइट। तो ऐसे बहुत सारे यूनिक कॉम्बिनेशन एलोपैथ में भी है। तो अगर यहाँ पे जाते हैं यूनिक चीजों का, आप डिजोल्यूशन रेट इंक्रीज कर सकते हैं, पाउडर का डिजोल्यूशन रेट इंक्रीज कर सकते हैं, तो वो चीजें आप इंश्योर करते हैं और डेमो करके दिखाते हैं, तो रेट गेम नहीं चलेगा यहाँ पे, क्योंकि आप रियल में क्वालिटी दे रहे हैं, राइट। तो ये चीजें आपको इंश्योर करनी पड़ेंगी केमिस्ट के लेवल पे। केमिस्ट के लेवल पे भी खिलाने पिलाने वाला काम कर सकते हैं, मतलब एक जो है लंच का प्लान कर सकते हैं, जहां पे अपने ब्रांड की USP और अपने ब्रांड के बारे में सारी चीजें बता सकते हैं फ्रेंड, राइट।
उसके बाद आपका आता है लास्ट में पर्पज या फिर ROI. Purpose and ROI. Purpose मतलब ये सारी चीजें करने का पर्पज क्या है, मतलब आप फ्यूचर में ब्रांड कहाँ तक लेके जाना चाहते हैं वो आपको ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि उसी, उसी के अकॉर्डिंग ये वाला पॉइंट थोड़ा पहले आना चाहिए था, क्योंकि सारी चीजें हम उसी के लिए कर रहे हैं। ब्रांड जब focus brand, focus brand decide कर रहे होते हैं तो हमें इन बातों का भी ध्यान रखना होता कि फ्यूचर में उसका क्या Scope है, क्या वो डिजीज बड़ी हो जाएगी, वो डिजीज कितनी बड़ी हो सकती है, तो उसमें कंपटीशन कितना हो जाएगा, इन चीज़ों का भी हम ध्यान देते हैं। और जो भी इन्वेस्टमेंट करते हैं उसका ROI इंश्योर करना, ROI means return on investment, जो भी हम खर्चा बर्चा कर रहे हैं कि थोड़ा धंधा भी आ रहा है कि नहीं और बस खर्चा किए जा रहे हैं, राइट। अब ये कैसे होता है, इसके लिए आपको जानना पड़ेगा बजटिंग, ठीक है। तो जब ये पूरी Marketing Strategy में जो खर्चा होता है वो कितना खर्चा करना है, कैसे कैसे खर्चा करना है, ये जानने के लिए आपको जानना पड़ेगा बजटिंग। बजटिंग दो तरीके से जान सकते हैं। मेरा एक वर्कशॉप का वीडियो है जिसका लिंक मैं यहाँ पे दे दे रहा हूँ। इस मोबाइल नंबर पे फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ का पेमेंट है, पंद्रह सौ रुपये का पे करके आप ले सकते हैं, ठीक है, वर्कशॉप का, या मेरे साथ जूम कंसल्टेशन कॉल बुक करके बात कर सकते हैं, ठीक है। एंड यस, अपनी पूरी वर्किंग सिस्टम को अगर आप ऑटोमेट करना चाहते हैं, जैसे ये मैंने बताया कि Brand Strategy चल रही है कि नहीं, आपका रिमाइंडर प्लेस हो रहा है कि नहीं, टाइम पे आपने मेडिकल लैब में वर्किंग स्टार्ट किया कि नहीं किया, इन सब चीजों में आपकी हेल्प करेगा फ्रेंड सेपमेंट। सेपमेंट एक इंडिया का बेस्ट रिपोर्टिंग है, one of the best reporting app है मेडिकल रैप्स के लिए, जो आपके पूरे रिपोर्टिंग सिस्टम को ऑटोमेट करता है। आपको एचआर जैसी बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज की, एडमिन की जैसी चीज, इंपॉर्टेंट चीज की फैसिलिटी प्रोवाइड करता है, मतलब ऑटोमेट करता है, जहां से आप डायरेक्ट सैलरी स्लिप जनरेट कर सकते हैं, आप रिपोर्ट्स को एनालाइज कर सकते हैं, वर्किंग को ट्रैक कर सकते हैं, जियो टैगिंग इनेबल कर सकते हैं, उसके अलावा बहुत सारे एनालिसिस कर सकते हैं, मंथली क्विजेज रन कर सकते हैं, वीकली क्विजेज रख सकते हैं। आपके पास टैब है तो अब यहीं पे डिटेलिंग, ई डिटेलिंग की फैसिलिटी आपको मिल जाती है, और इसके जैसे बहुत सारे ढेरों फीचर मिलते हैं आपको सेपमेंट के अंदर। तो आपको जैसे मैंने मार्केटिंग कैंपेन बताया, तो इस टाइप की मार्केटिंग कैंपेन अगर आपको मार्केट में अपने ब्रांड के ऊपर रन करना है तो क्या उस मार्केटिंग कैंपेन को आपका जो एम्प्लॉय है मेडिकल रैप वो सही तरीके से कर रहा है कि नहीं कर रहा है, आप उसकी ट्रैकिंग इस ऐप के थ्रू कर सकते हैं। उस ऐप के अंदर उसकी जो एंट्रीज होंगी उसको मॉनिटर कर सकते हैं। तो जो आपने Marketing Strategy बताई, क्या मार्केट में अच्छे तरीके से स्मूथली रन हो रही है, उसको जानने के लिए आप सेपमेट का यूज कर सकते हैं। यह आपके, आपके Marketing Strategy को रन करने में, ब्रांड बिल्डिंग करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। मैं यहाँ पे मिस्टर आयुष का नंबर दे दे रहा हूँ, आप इनसे कॉन्टैक्ट करिए। इनका फोन कई बार बिजी रहता है, आप इनको मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं, इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये आपकी पूरी हेल्प करेंगे जो है आपको इस ऐप को समझाने में, आपको डेमो देने में। एंड यस, काफी इकोनॉमिकल ब्रांड है। डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा आयुष जी का, आप वहां से जाके सेपमेंट के साथ जुड़ सकते हैं और अपने मार्केटिंग कंपनी के फील्ड वर्क को ऑटोमेट कर सकते हैं, एचआर पॉलिसी एंड एडमिन को भी, ठीक है। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इसके अकॉर्डिंग अपने ब्रांड को आप डिजाइन करेंगे। इसके बाद अगर आपको फर्दर कोई क्वेरी रहती है आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर मेरा जूम कंसल्टेशन नंबर यहाँ नीचे आ रहा है, ओनली इस साल का जो फीस है वो सेवन हंड्रेड रुपीज़ है, नेक्स्ट ईयर से ये बढ़ जाएगा। दिसंबर तक ये वैलिड है, दिसंबर तक अगर आप बुक, बुक करते हैं तो सेवन हंड्रेड रुपीज़, इसके बाद अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो ये हंड्रेड रुपीज़ ऐड हो जाएगा, एट हंड्रेड रुपीज़ हो जाएगा, राइट। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, जिससे मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, मोटिवेट होता हूँ ऐसे वीडियो आपके लिए बनाने के लिए। एंड चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए, क्योंकि ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस मैं आपके लिए लेके आता हूं अपने इसी चैनल पे, ठीक है। चलिए तब तक के लिए बाय, टेक केयर।